अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज की ज़बरदस्त रेसिपी रेशा टिक्का कबाब बहुत ही सॉफ्ट और बहुत लाजवाब और ये बहुत ही चटपटा बन के तैयार होता है। और आप इसको अपनी रेसिपी या अपने डिनर में या लंच में शामिल ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार तरीके के कबाब हैं, बच्चों को स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे और ये एकदम शामी कबाब से और आलू की टिक्कियों से थोड़ा हटके है और इसमें हमने टिक्का कबाब का इसको टेस्ट दिया है और बहुत ही ज़बरदस्त और लाजवाब बन के तैयार हुआ है और डिफरेंट स्पाइसेस के साथ इसका बहुत ही खूबसूरत ब्लेंड और ये बहुत ही Crispy and स्मूथ वे में बन के तैयार हो रहे हैं। और हम यहाँ पे चिकन को मैरिनेट करके इसके साथ हम टिक्का कबाब तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं हमने कैसे इसको प्रिपेयर किया और कैसे इसकी प्रिपरेशन को कंप्लीट किया। तो चलें फिर सबसे पहले हम इसकी मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे one tablespoon red chilli powder, one tablespoon red chilli sorry salt मैंने ऐड किया है, टू टेबल स्पून मैंने टिक्का मसाला ऐड किया है यहाँ पे और टू टेबल स्पून ही कुकिंग ऑयल ऐड किया है। अच्छे से आप इसको मैरिनेट करें और तीन घंटे के लिए आप इसको फ्रिज में रख दें, क्योंकि जो चिकन होगा वो तकरीबन काफ़ी हद तक स्पाइसेस में गल चुका हुआ होगा। तो इसके बाद हमने तीन घंटे के बाद मैरिनेशन को ओपन करेंगे और कुछ इस तरह की इसका टेक्सचर आपको दिखेगा। तो हम थोड़ा सा पैन में ऑयल डाल के इसको फाइव मिनट के लिए हाई फ्लेम पे हम इसको फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे हम इसको इसलिए फ्राई कर रहे हैं ताकि चिकन जो है वो अच्छे से फ्राई हो जाएगा और इसके बाद ये ऑयल रिलीज़ जब कर देगा तो हम इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा वाटर ज़रूर ऐड करेंगे ताकि जो हमारा चिकन है वो अंदर तक गल जाएगा। तो यहाँ पे तकरीबन ये यहाँ पे रेडी हो चुका है। मैं यहाँ पे वन कप, एक छोटा कप मैंने पानी ऐड किया, कवर कर देंगे और इस तरीके से पानी इसमें से ड्राई हो जाएगा। तो आप इसको वक्तन फ़वक्तन चेक भी कीजिएगा कि आपका चिकन अच्छे से गल चुका है, नरम हो चुका है, क्योंकि इसका नरम होना बहुत ज़रूरी है। हमने इसको श्रेड करना है और श्रेड करने के बाद हम इसको मिक्स करने जा रहे हैं। तो इस वजह से हमारा चिकन अच्छे से गला हुआ होना चाहिए और अच्छे से इसकी बुनाई हुई होनी चाहिए ताकि किसी भी तरफ से हमें चिकन सख्त ना लगे। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट रेडी है, हम इसको ठंडा करते हैं। ठंडा करने के बाद मैंने इसको स्पून की मदद से ही कोशिश की है श्रेड करने की और इस तरीके से आप इसको श्रेड कीजिएगा और जो बोन्स होंगी वो ऑटोमेटिकली ही सेपरेट हो जाएगी। तो आप इसको हाथ की मदद से इस तरीके से पिक कर लीजिएगा। यहाँ पे वन बाय वन मैंने सारी बोन्स पिक की हैं और कोई बोन रह नहीं जानी चाहिए। उसके बाद अगर आप इसको और ज़्यादा हाथों की मदद से श्रेड करते हैं या फिंगर्स की मदद से इनको अलग-अलग करने की कोशिश करते हैं तो ये और भी खूबसूरती से बहुत ही अच्छा श्रेड हो जाएगा। दो बड़े आलू का मैंने यहाँ पे मैश किया है। मैश करने के बाद जो श्रेडेड चिकन है वो ऐड कर दिया है। हमारा टिक्का मसाला चिकन है। उसके बाद दो मैंने प्याज चॉप किए हैं, दो मैंने यहाँ पे एक tablespoon chilli flakes add कर रही हूँ, टू टेबल स्पून टिक्का मसाला मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ, one tablespoon cumin seeds add कर रही हूँ। आप चाहे तो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। वन टी स्पून चाट मसाला ऐड किया है, फ्रेश चॉप्ड कोरिएंडर और मैंने वॉश की हुई कसूरी मेथी ऐड की है, क्योंकि समटाइम मेथी में डस्ट होती है तो आप इसको अगर वो ड्राई है तो फिर भी वॉश ज़रूर कीजिएगा, तो उसके बाद इसको ऐड कीजिएगा। मैंने हाथ की मदद से इसको अच्छे से मिक्स किया है और आप कोई सी भी टिक्कियों की शेप दे सकते हैं। इस तरीके से आप इसको इतना सा अमेज़ा लीजिएगा। टिक्कियों की शेप कोशिश कीजिएगा आपकी सेम साइज़ में होनी चाहिए और अच्छे से आप इसको राउंड करें। राउंड करने के बाद हाथों की मदद से आराम आराम से प्रेस कर दीजिएगा इस तरीके से। मेक श्योर करें कि टिक्की में कहीं पे भी क्रैक नहीं होना चाहिए। अपने हाथों को ग्रीस ज़रूर कर लीजिएगा जिससे ये बहुत ही खूबसूरत मोल्ड होती हैं। यहाँ पे हमारी सारी टिक्कियाँ रेडी हो चुकी हैं। दो अंडे मैंने क्रैक किए हैं, इसमें डिप करने के बाद मैं इसको ऑयल में यहाँ पे फ्राई कर रही हूँ। ऑयल ज़रा कम ही आप डालिएगा। तो इसके बाद हम थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के बाद हम स्लो स्लो इन सबको टर्न करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि हमारा सारा का सारा अमेज़ा ऑलरेडी तैयार है। हमें कोई भी चीज़ पकाने की ज़रूरत नहीं, हमें जस्ट इसको थोड़ा सा फ्राई करना है। तो ये ऊपर से बहुत ही Crispy बनती हैं, बहुत ज़बरदस्त कबाब बन के तैयार होते हैं।
अपनी फेवरेट केचप या ग्रीन चटनी के साथ इसे इंजॉय ज़रूर कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, channel को सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा और अपने खूबसूरत कमेंट कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़िएगा। मुझे दीजिएगा इजाज़त।